ओम शांति। आज 11 मार्च 2023 है। बाप दादा ने हम सब बच्चों को कई बार ये होमवर्क दिया है कि बच्चे निर्विघ्न रहो, स्वयं भी निर्विघ्न, सेवा साथी भी निर्विघ्न, सेवा स्थान भी निर्विघ्न और पूरा जोन निर्विघ्न रहे। तो निर्विघ्न बनने की सहज विधि आइए आज के Slogan के द्वारा जानते हैं। जो सदा एक की लगन में मगन है वही निर्विघ्न है। लगन में मगन की अवस्था ये सबसे श्रेष्ठ और सबसे निराली अवस्था है। लगन में मगन होना माना एक की ही याद में सदा समाये हुए रहना, एक की ही श्रीमत पर चलते रहना, उस एक की ही राय अनुसार अपने आप को चलाना, अपने हर कर्म करना और उस एक की ही सेवा में सदा तत्पर रहना। तो इसी को कहा जाता है एक की लगन में सदा मगन रहना। तो वो एक कौन है? सहज है, वो एक है स्वयं मीठा प्यारा शिव बाबा। जब उस एक की ही लगन में मगन रहते हैं तो हमारी अवस्था सदा एक रस रहता है और चढ़ती कला की स्थिति में हम सदा चढ़ते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं। यही, इसी को ही कहा जाता है निर्विघ्न अवस्था, निर्विघ्न की निशानी। क्योंकि विघ्न जो हमारे जीवन में आते हैं वो विघ्न अपने आप नहीं आते हैं, अनायास ही नहीं आया करते हैं। विघ्न आने का कारण हमारे स्वयं की कमी कमजोरी, पुराने संस्कार ही होते हैं। हम अपनी कमी कमजोरी पुराने संस्कारों के वश हो करके हम जाने अनजाने में कोई न कोई व्यक्ति के साथ किसी न किसी स्थान पर किसी न किसी समय पर सूक्ष्म या स्थूल कर्म विकर्म करना शुरू कर देते हैं। उस विकर्म के अकाउंट धीरे धीरे बनना शुरू हो जाता है और वही अकाउंट ही हमारे सामने इकट्ठे होकर के विघ्न का रूप ले लेता है। और यही विघ्न जब हमारे सामने आते हैं तो कई लोग उस विघ्न के प्रभाव में पड़ जाते हैं, कई लोग उस विघ्न से पार जाने की कोशिश करते हैं, कई उस विघ्न को विनाश करने लगते हैं, अर्थात उसके साथ युद्ध करने लग जाते हैं। परंतु कोटों में कोई ऐसे भी होते हैं जो निर्विघ्न होते हैं, और वो कोटों में कोई वो है जो बाबा की, एक बाबा की लगन में मगन होते हैं। क्योंकि जो एक बाबा के लगन में मगन अवस्था में रहते हैं, उनका मन इतनी शक्तिशाली बन जाते हैं कि उनके मन पर कोई भी विघ्न का प्रभाव नहीं पड़ता। उनकी बुद्धि सेवा में इतनी बिजी होती है कि उनको ये भी नहीं पता कि उनके सामने कोई विघ्न आए हैं, और उनकी वृत्ति ज्ञान से और याद की शक्ति से इतनी शक्तिशाली बन जाते हैं कि वृत्ति की शक्ति से विघ्नों को सहजता से समाप्त कर पाने की समर्थी उनके अंदर आ जाती है। उनके जीवन में विघ्न आया और चला भी गया, उनको ये भी नहीं पता, जैसे कि पानी पर लकीर खींचना। तो ये है निर्विघ्न अवस्था की स्थिति जो हमें लगन के मगन में रहने से सहजता से प्राप्त हो जाती है। ओम शांति।